Hey guys, good morning, welcome to new video. इस वीडियो में आप सीखेंगे कि percentage किस तरह से निकाला जाता है, percentage को फ्रैक्शन में यानी कि भिन्न में किस तरह से बदला जाता है, या फिर अगर आपके पास कोई नंबर फ्रैक्शन में हो यानी कि भिन्न में हो तो उसे percentage में किस तरह से बदला जाता है। साथ ही साथ में आप ये भी समझेंगे कि percentage का percentage किस तरह से निकाला जाता है। तो इसे समझाने के लिए मैंने आपके लिए इस वीडियो में तीन एग्जाम्पल लिए हैं जो कि आपकी स्क्रीन पर लिखे हुए हैं। आइए इन्हें स्टेप बाय स्टेप समझते हैं कि इन्हें किस तरह से सॉल्व किया जाता है। तो पहला एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है कि 3/4 को pratishat में बदलना है हमें, तो कैसे बदलेंगे। इसको बदलने के लिए सबसे पहले जो भी नंबर फ्रैक्शन में दिया है, फ्रैक्शन उसी को कहा जाता है कि नंबर ऊपर कुछ हो नीचे कुछ हो बीच में लाइन हो, यानी ऊपर बटे नीचे 3/4 नंबर लिखा है। तो इस तरह के नंबर को ही हिंदी में भिन्न कहा जाता है और इंग्लिश में इसे फ्रैक्शन वाले नंबर कहा जाता है। तो इन फ्रैक्शन वाले नंबर को हमें percentage में बदलना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, नंबर है हमारे पास 3/4, तो 3/4 लिख लेंगे। फिर आपको इसको percentage में बदलना है। तो percentage में बदलने के लिए आप अपने मन से उसमें 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए और इसे सॉल्व कर लीजिए। जो भी आएगा वो percentage में ही आंसर आएगा, क्योंकि percentage में बनाने के लिए ही इसमें 100 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो इसको ऊपर नीचे काटेंगे 4 से, 4 का पहाड़ा एक बार पढ़ा, 4 1 कम 4, इसको 4 से काटेंगे 4 दूना 8, यहाँ पे 2 बचा, 2 इसके साथ जाएगा 20 हो जाएगा, 4 पंजे 20 होता है तो ये आ जाएगा। इसे सॉल्व करके आ गया 3 मल्टीप्लाई 25, ये आ गया। अब 25 का 3 में मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 75 और अपने मन से यहाँ पर हम percentage का निशान लगा देंगे तो ये हो जाएगा 75%। यानी 3/4 को अगर percentage में बदलेंगे तो 75% आएगा। तो इस तरह से आप पहले एग्जाम्पल को कर सकते थे। दूसरे एग्जाम्पल में लिखा हुआ है कि 20% हो, यहाँ पे percentage दिया है और इसे हमें भिन्न में बदलना है। तो percentage में अगर नंबर है उसे अगर भिन्न में बदलना है, भिन्न को इंग्लिश में फ्रैक्शन कहा जाता है। यानी कि अब ये नंबर दिया है और अब हमें इसे इस तरह का नंबर बनाना है, यानी कि बटे के रूप में बनाना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, तो आपका ये हो गया पहला एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल है आपके पास 20%, इसे हमें बदलना है क्या, फ्रैक्शन में। तो फ्रैक्शन में बदलने के लिए आप क्या करेंगे, इस नंबर को लिखेंगे 20, percentage का निशान जैसे ही हटाएंगे आप, बटे में 100 आप अपने मन से लगा देंगे। तो यहां पर भी percentage लगा हो उसको जब हटाएंगे तो अपने मन से बटे में 100 लगा दीजिए। इसे सॉल्व कर लीजिए, जो भी आंसर आएगा वो बटे में आएगा। देखिए 0 से 0 कट जाएगा, 2 का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे 2 1 कम 2, 2 का पहाड़ा 5 बार पढ़ेंगे 2 पंजे 10। तो इसे सॉल्व करके आ गया है 1/5, ऊपर 1 बचा नीचे 5 बचा, और ये आपका देखिए बटे के रूप में नंबर लिखा है, इसी को फ्रैक्शन कहा जाता है। 1/5 आ गया है, 20% को हमने फ्रैक्शन में बदल दिया है।
तो इस तरह से दूसरा एग्जाम्पल आपका कंप्लीट हो गया है। तीसरा एग्जाम्पल देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि 15% है और 15% का हमें क्या निकालना है, 25% निकालना है। ये आपका तीसरा एग्जाम्पल है, यानी 15% का 25% ये कैसे निकालें, percentage का percentage हमें निकालना है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहला काम percent 15% लिखा है, 15% लिख देंगे। का का निशान जब भी हटेगा, यानी का लिखा हुआ है इंग्लिश में OF of लिखा मिल सकता है, तो उसका निशान हटाएंगे तो अपने मन से आप मल्टीप्लाई का निशान लगा देंगे। उसके बाद 25% लिखा है तो 25% लिख देंगे। अब यहाँ पे 15% का 25% निकल कर आ जाएगा। अब हम इसे आगे कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ लिखेंगे 15, percentage का निशान हटेगा तो बटे में 100 अपने मन से आप लगा सकते हैं। फिर मल्टीप्लाई है 25% है, percentage का निशान हटेगा, बटे में आप 100 अपने मन से लगा सकते हैं। इसे सॉल्व करेंगे, जो भी आंसर आएगा वो 15% का 25% ही होगा। तो इसे सॉल्व कर लेते हैं। 25 का पहाड़ा एक बार पढ़ा, 25 एकम 25, 25 चौक होता है 100, ये कट गया 25 बार में। ये काटेंगे 5 से, 5 एकम 5 तिया 15, इसको काटेंगे 5 दूना 10 और 0, तो इसे सॉल्व करके आ गया है, यहाँ बचा है 3 और नीचे कितना बचा है 20, तो 20 लिख दिया। फिर मल्टीप्लाई, यहाँ पर बचा है 1 और नीचे बचा है 4। अब क्या करेंगे, ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई कर लीजिए, नीचे नीचे मल्टीप्लाई कर लीजिए। तो इसे सॉल्व करके आपका आ गया है 3 एकम 3 और नीचे है 4 दूना 8 होता है, 0 यहाँ लगा देंगे, तो ये आपका आंसर आ गया 3/80। तो इस तरह से आपका तीसरा एग्जाम्पल भी कंप्लीट हो गया है। तो मुझे उम्मीद है आपको percentage अच्छी तरह से निकालना आ गया होगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए। अगर आपके दिमाग में कोई सवाल है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं फिर हाजिर होऊंगा किसी और नई वीडियो में। जब तक के लिए बने रहिए JAK SIR के साथ।